प्रकलन समिति का गठन 1950 में किया गया था। इस समिति का गठन प्रतिवर्ष लोकसभा में बजट प्रस्तुत किए जाने के बाद एक वर्ष के लिए किया जाता है। इस समिति का गठन लोकसभा के तीस सदस्यों से होता है और इसमें राज्यसभा का कोई सदस्य शामिल नहीं होता है। इस समिति के सदस्यों का चुनाव लोकसभा द्वारा अपने सदस्यों में से अनुपातिक प्रतिनिधि पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा एक वर्ष के लिए होता है। मंत्रिपरिषद के सदस्यों को इस समिति में शामिल नहीं किया जाता। प्रकलन समिति सबसे बड़ी संसदीय समिति है। प्रकलन समिति के कार्य यह मितव्ययी, जिसे सरकारी खर्च में कैसे कमी लाई जाए, दूसरा संगठन में सुधार, संगठन में कैसे सुधार और कुशलता लाई जाए तथा प्रशासन में कैसे सुधार किए जाएं आदि विषयों पर रिपोर्ट देती है। प्रकलन समिति के प्रतिवेदन पर बहस नहीं होती, परंतु यह समिति अपना कार्य वर्ष भर करती है और अपना दृष्टिकोण सदन के समक्ष रखती है। प्रकलन समिति का कार्य प्रत्येक वर्ष मई को प्रारंभ होता है तथा अगले वर्ष तीस अप्रैल को समाप्त हो जाता है। अब दूसरा देखेंगे लोक लेखा समिति। लोक लेखा समिति सर्वप्रथम उन्नीस सौ इक्कीस में गठित की गई थी। यह संसद की सबसे पुरानी समिति है। इस समिति में लोकसभा के पंद्रह तथा राज्यसभा के सात सदस्य सम्मिलित होते हैं। प्रकलन समिति की जुड़वा बहन लोक लेखा समिति को कहा जाता है तथा इसे लोक लेखा समिति को लघु लोकसभा भी कहा जाता है। लोक लेखा समिति में राज्यसभा के सदस्य का नाम निर्दिष्ट होता है, जबकि लोकसभा के सदस्यों को निर्वाचन अनुपातिक पद्धति प्रतिनिधि पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत के द्वारा होता है। किसी मंत्री को समिति का सदस्य नहीं बनाया जाता। लोक लेखा समिति का कार्यकाल एक वर्ष का होता है। उन्नीस सौ सड़सठ में प्रथम बार मीनू मसानी विरोधी दल के नेता बने थे, तो उन्हें लोक लेखा समिति का अध्यक्ष भी मनोनीत कर लिया गया और उसी समय से विरोधी दल के सदस्यों में से किसी सदस्य को लोक लेखा समिति का अध्यक्ष मनोनीत करने की परंपरा की शुरुआत हुई। लोक लेखा समिति का कार्य लोक लेखा समिति में, में राज्यसभा के सदस्यों को सह सदस्य माना जाता है तथा तथा उन्हें मत देने का अधिकार प्राप्त नहीं है। लोक लेखा समिति का कार्य, यह समिति भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षा द्वारा किया गया लेख परीक्षण प्रतिवेदनों की जाँच करती है। दूसरा, भारत सरकार के व्यय के लिए सदन द्वारा प्रदान की गई राशियाँ का विनियोग दर्शाने वाली लेखाओं की जाँच करना। तीसरा, संसद द्वारा प्रदान की गई धनराशि के अतिरिक्त धनराशि को व्यय किया गया हो तो उस समिति उन परिस्थितियों की जाँच करती है जिसके कारण अतिरिक्त खर्च करना पड़ा हो। चौथा, समिति राष्ट्रपति के वित्तीय मामलों के संचालन में अपव्यय, भ्रष्टाचार, अकुशलता में कमी के किसी प्रमाण को खोज सकती है। लोक लेखा समिति अपना प्रतिवेदन लोकसभा को देती है, जिससे कि वे अनियमितताएँ उसके ध्यान में आए और उन पर संसद में बहस हो और उन पर प्रभावी कदम उठाए जा सके। नोट में पॉइंट देखेंगे प्रकलन समिति से रिलेटेड। समिति के अध्यक्ष, लोक लेखा समिति का अध्यक्ष लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा मनोनीत किया जाता है, किंतु लोकसभा का उपाध्यक्ष प्रकलन समिति में चुना जाता है तो फिर वही प्रकलन समिति का अध्यक्ष भी चुना जाता है। लोक उपक्रम समिति को देखते हैं। वर्ष उन्नीस में लोक उपक्रम समिति का गठन किया गया। इसमें पंद्रह सदस्य लोकसभा से तथा सात सदस्य राज्यसभा से होते हैं। आर्टिकल एक सौ अड़सठ के तहत राज्यों के विधानमंडलों का गठन। आर्टिकल एक सौ उनहत्तर के तहत राज्यों में विधान परिषदों का सृजन। आर्टिकल 170 के तहत विधानसभाओं का संरचना। आर्टिकल एक सौ इकहत्तर में नए विधान परिषदों की संरचना तथा आर्टिकल एक सौ चौहत्तर के तहत राज्य के विधानमंडल के सत्र, सत्रावसान और विघटन। विधानसभा में सदस्यों की अधिक अधिकतम संख्या 500 और न्यूनतम संख्या 60 हो सकती है। आर्टिकल 246 के तहत संघ सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूची का उल्लेख है तथा 248 के तहत अवशिष्ट शक्तियाँ जो संसद को दी गई है। वर्तमान में नागालैंड, मेघालय तथा मिजोरम में पंचायती राज व्यवस्था नहीं है तथा दिल्ली में भी केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली में पंचायती राज व्यवस्था नहीं है।
राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष या सत्तर वर्ष की उम्र तक होता है। कित, किताम वन्यजीव अभयारण्य सिक्किम राज्य में है। यूनेस्को के द्वारा मानव एवं जैव मंडल कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ इकहत्तर में की गई। ए एच स्ट्रालहर के अनुसार जीवमंडल शब्द दिया गया। जैव विविधता किसी प्राकृतिक प्रदेश में पाए जाने वाले जीव जंतुओं एवं पादपों की प्रजातियों की बहुलता को जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग वाल्टर जी रोजेन ने किया था। जैव विविधता तीन प्रकार के होते हैं। पहला आनुवांशिक विविधता, दूसरा प्रजातीय विविधता, तीसरा सामुदायिक या परितंत्र विविधता। पारिस्थितिक संकटन संकटों का अध्ययन करने व उन पर सुझाव देने के लिए वर्ष 1948 में आई यू सी एन, जिसका full form International Union for Conservation of Nature and Natural Resource है, इसका गठन किया गया तथा इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड में है। आई यू सी एन का सहायक संगठन विश्व वन्यजीव कोष वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर से आई U N S जो विलुप्त, सुरक्षित एवं दुर्लभ जीवों तथा पादपों से संबंधित लाल सूची रेडा रेड बुक जारी करता है। जैव विविधता अधिनियम 2002 में पारित किया गया तथा जैव विविधता अधिनियम 2002 के तहत चेन्नई में अक्टूबर 2003 में राष्ट्रीय विविधता प्राधिकरण की स्थापना की गई तथा कर्नाटक सरकार ने देश में प्रथम जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में बेंगलुरु ज़िले के देवनहल्ली तालुका के नल्लूर में इमली स्थल को अधिसूचित किया। जैव विविधता दशक 2011 से लेकर 20 तक मनाया गया तथा इसको इसे नागोया जापान में हुए सम्मेलन कोप दस में मंजूरी दी गई। जम्मू कश्मीर स्थित दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान भारत का एकमात्र क्षेत्र है जहाँ कश्मीरी स्टैग या हंगुल पाए जाते हैं। जम्मू कश्मीर में राष्ट्रीय उद्यान, सिटी फॉरेस्ट राष्ट्रीय उद्यान, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान जो सबसे बड़ा है, इसका उन्नीस सौ इक्यासी में यह लेह में है। किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना सात अप्रैल 1948 में की गई तथा इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में स्थित है। डब्ल्यू एच ओ का उद्देश्य संसार के लोगों के स्वास्थ्य का स्तर ऊंचा करना है।
बांस नृत्य, चेराव नृत्य तथा खांटम चिरोकान मिजोरम का लोक नृत्य है। भूटान के संसद को त्योसो गंडू, नेपाल के राष्ट्रीय पंचायत, पाकिस्तान के नेशनल असेंबली, चीन के नेशनल पीपुल कांग्रेस, बांग्लादेश के जातीय संसद, अफगानिस्तान के सोरा और मालदीव के मजलिस, यूएसए के कांग्रेस तथा रूस का ड्यूमा, ब्रिटेन का पार्लियामेंट। सोजिम पोलैंड की संसद का नाम है। निम्न स्तरीय वस्तुओं की मांग में उपभोक्ता की आय में वृद्धि के साथ गिरावट आती है। लॉरेंज वक्र के द्वारा आय वितरण को प्रदर्शित किया जाता है। राज्य में सबसे छोटी तटरेखा एक सौ इक्यावन किलोमीटर गोवा का है और सबसे बड़ा आंध्रा गुजरात का है जो 1214 किलोमीटर है। और केंद्र शासित प्रदेश में सबसे बड़ा तट अंडमान निकोबार द्वीप समूह का उन्नीस सौ बासठ और सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश में दमन व दीव का सत्ताईस किलोमीटर। दक्कन पास दक्षिणी अंडमान और लघु अंडमान के मध्य है। ग्रेट चैनल जो इंडोनेशिया और निकोबार के मध्य है। महिम क्रीक निवेशिका एक पतली सी मुंबई की निवेशिका है। मिकिर पहाड़ियाँ असम राज्य में स्थित है। डफला, मिरी, अबोर, मिसमी पहाड़ियाँ अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। झेलम नदी को वितस्ता भी कहा जाता है। इस पर किशनगंग किशनगंगा परियोजना, तुलबुल परियोजना और उरी परियोजना स्थित है। झेलम नदी पर श्रीनगर बसा हुआ है। झेलम नदी कश्मीर के वेरीनाग झरने से निकलता है तथा तिरमू के निकट चेनाब नदी में मिल जाता है। झेलम का सहायक नदी लिदार, कवरेस, पूंछ है। कृष्णा नदी पर श्रीशैलम व नागा अर्जुन सागर बांध परियोजना है। कृष्णा नदी पर सतारा और विजयवाड़ा शहर बसा हुआ है। कृष्णा नदी महाबलेश्वर के पास पश्चिमी घाट से निकलता है तथा विजयवाड़ा के निकट बंगाल की खाड़ी में गिर जाता है। कृष्णा की सहायक नदी तुंगभद्रा, कोयना, घाटप्रभा, मालप्रभा, भीमा, मूसी, दूधगंगा, मुरेरू है।
पक्षी और मैमल्स इसके बॉडी का टेम्परेचर समान होता है, यह समतापी होते हैं, लेकिन सरीसृप, मत्स्य और उभयचर असमतापी होते हैं, इसका बॉडी का टेम्परेचर एक समान नहीं होता है। केचुआ, इसको अर्थवॉर्म कहते हैं, यह श्वसन का काम मोस्ट क्यूटिकल या त्वचा से करता है। और आर्थ्रोपोडा श्वसन का कार्य पैसिडो गिल्स से करता है। आर्थ्रोपोडा में बटरफ्लाई, कॉकरोच और प्रॉन आता है। मोलुस्का श्वसन का कार्य लंग्स और वैस्कुलराइज्ड बैग से करता है। मोलुस्का में आता है एप्पल स्नेल, लैंड स्नेल तथा अर्थवॉर्म, जिसको केचुआ, यह एक्सक्रीटरी यानी मत मल उत्सर्जन क्लोरागोगन सेल से करता है और एनिलिडा नेफ्रिडिया से करता है। आर्थ्रोपोडा मालपीघियन ट्यूबुल से करता है और मोलुस्का केवर्स सेल से करता है। कवक बहुकोशीय जीव है, लेकिन अमीबा, पैरामीशियम, क्लैमाइडोमोनास एवं जीवाणु एक कोशीय जीव है। कवक में कवक के अंतर्गत यीस्ट आता है जो यूनिसेलुलर है। ब्लड ग्रुप ए बी में एंटीजन पाया जाता है, ब्लड ग्रुप ओ में एंटीबॉडी पाया जाता है। अगर माता पिता का ब्लड ग्रुप ओ और ए बी है तो बच्चा में ए और बी होगा, और दोनों का ए है तो बच्चा में ए और ओ होगा। एक का ए है एक का बी है तो ए बी ओ और ए बी होगा, और एक का ए है और दूसरा का ए बी है तो होगा ए होगा बी होगा और ए बी होगा। अगर दोनों का बी है तो एक का बी होगा दूसरा का ओ होगा। विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल कहते हैं, जिससे रिकेटस या ऑस्टियोमलेशिया होता है। विटामिन ई को टोकोफेरोल कहते हैं तथा विटामिन के को नेफ्थोक्विनोन कहते हैं। प्रकाश का रंग उसके तरंगदैर्ध्य पर निर्धारित होता है। बैंगनी रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे कम होता है और लाल रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है। और बैंगनी रंग का अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होता है और लाल रंग का अपवर्तनांक सबसे कम होता है। प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, जब श्वेत प्रकाश को किसी प्रिज्म से गुजारा जाता है तो वह सात रंगों में विभक्त हो जाता है। इंद्रधनुष को देखते हैं। इंद्रधनुष बनने का मुख्य कारण है प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, जबकि परावर्तन और अपवर्तन इसके सहायक कारक है। प्राथमिक इंद्रधनुष में एक बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है तथा दो बार अपवर्तन के कारण बनता है। प्राथमिक इंद्रधनुष में बैंगनी रंग अंदर की ओर तथा लाल रंग बाहर की ओर होता है। प्राथमिक इंद्रधनुष को देखने के लिए बयालीस डिग्री का कोण बनना चाहिए। यह द्वितीय इंद्रधनुष से अधिक चमकीला होता है। द्वितीय इंद्रधनुष बनने के लिए दो बार अपवर्तन यानी रिफ्रैक्शन तथा दो बार पूर्ण आंतरिक परिवर्तन का होना जरूरी है। इसमें बैंगनी रंग बाहर की ओर होता है तथा लाल रंग अंदर की ओर होता है। इसे देखने के लिए पचपन डिग्री का कोण बनना अनिवार्य है। बैंड वर वर्ण कर्म यानी बैंड स्पेक्ट्रम एच जी गैस द्वारा उत्पन्न किया जाता है। रायले के अनुसार प्रकाश के जिस रंग का तरंगदैर्ध्य अधिक होता है उसका प्रकीर्णन कम होता है। लाल रंग का प्रकीर्णन यानी स्कैटरिंग सबसे कम होगा। विद्युत धारिता यानी कैपेसिटी का एसआई फैराडे होता है। यह किसी चालक में विभव को बढ़ाने के लिए आवश्यक आवेश की मात्रा है। इसका चार्ज गुने वोल्ट। अब धारिता होता है charge directly proportional to volt. इसका एसआई कुलम्ब वोल्ट बटा वोल्ट भी कह सकते हैं। यह एक अदिश राशि है। इसका व्यवहारिक मात्रक म्यू एफ होता है। वन म्यू एफ बराबर टेन पर पावर माइनस सिक्स एफ। गोलाकार चालक की त्रिज्या बढ़ाने से धारिता बढ़ती है तथा त्रिज्या घटाने से धारिता घटती है। गणना करने पर पृथ्वी की धारिता सात सौ ग्यारह म्यू एफ आता है, जबकि वास्तविक रूप से पृथ्वी की धारिता अनंत होती है। धारिता का मान मापने के लिए सेरिंग सेतु का उपयोग किया जाता है। जी को सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कहते हैं। जी का वैल्यू सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन गुने टेन पर power minus eleven newton metre per square बटा के जी स्क्वायर। इसकी खोज हेनरी कैवेंडिश ने किया था। इसका बीमा सूत्र होता है एम पर पावर माइनस वन, एल पर थ्री और टी पर पावर माइनस टू। जिस तरंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होगा उसका आवृत्ति सबसे ज़्यादा होगा। तो गामा किरण का तरंग दैर्ध्य सबसे कम है, इसलिए इसका आवृत्ति सबसे ज़्यादा होगा। आवृत्ति सबसे ज़्यादा गामा किरण का, उसके बाद एक्स किरण का, उसके बाद पराबैंगनी किरण का। सबसे कम आवृत्ति होता है रेडियो तरंग का, इसलिए सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य रेडियो तरंग का होता है। श्रव्य ध्वनि ऑडिबल साउंड, इसका वैल्यू बीस एजेड से बीस हज़ार एजेड के बीच होता है। श्रव्य ध्वनि को मनुष्यों द्वारा सुना जा सकता है। अपश्रव्य ध्वनि यानी इंफ्रासोनिक वेव, इसका वैल्यू होता है बीस एजेड से कम होता है। यह भूकंप के समय पृथ्वी से उत्पन्न होता है। यह तरंग कुत्ते, अपश्रव्य तरंग कुत्ता, बिल्ली, सांप, कछुआ इत्यादि द्वारा सुना जा सकता है। हृदय के कंपन से अपश्रव्य तरंग उत्पन्न होता है। पराश्रव्य तरंग यानी अल्ट्रासोनिक वेव, इसका मान 20 किलो एजेड से अधिक होता है। सर्वप्रथम गाल्टन नामक वैज्ञानिक ने एक विशेष प्रकार की सीटी द्वारा उत्पन्न की। आजकल इसे पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट और क्वार्ट्ज क्रिस्टल के दोलन द्वारा उत्पन्न किया जाता है। अधिक आवृत्ति व कम तरंग दैर्ध्य होने के कारण इनमें अत्यधिक ऊर्जा संचित होती है। फेरस सल्फेट, जिसको हरा थोथा कहते हैं, इसका formula F E S O four point seven H two O होता है। उजला थोथा, जिसको जिंक सल्फेट कहते हैं, इसका Z N S O four point seven H two O होता है। पीला नीला थोथा, जिसको कॉपर सल्फेट कहते हैं, यह C U S O four point five H two O होता है। पारा को संग्रहित करने के लिए लेड से बने पात्र की आवश्यकता होती है। सभी अम्लों में अनिवार्य रूप से हाइड्रोजन उपस्थित होता है। फिनोल तथा फॉर्मल्डिहाइड का बहुलक बेकेलाइट होता है। सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा छत्तीसवां संशोधन जो उन्नीस सौ पचहत्तर में हो के अनुसार मिला। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार 25 से 28 तक है। 25 में कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को मान सकता है तथा उसका प्रचार प्रसार कर सकता है। आर्टिकल 26 व्यक्ति को अपने धर्म के लिए संस्थाओं की स्थापना व पोषण करने तथा विधि सम्मत संपत्ति के अर्जन का अधिकार है। सत्ताईस, किसी भी व्यक्ति को ऐसे करने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता कि जिसकी आय किसी विशेष धर्म अथवा संप्रदाय, धार्मिक समुदाय की उन्नति या पोषण में व्यय करने के लिए विशेष रूप से निश्चित कर दी गई। अट्ठाईस, राज्य विधि से पूर्णतः पोषित किसी शिक्षा संस्थानों में कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। मौलिक कर्तव्यों का बयालीसवां संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में शामिल किया गया। लोकसभा का नेता प्रधानमंत्री होता है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार राष्ट्रपति को है। प्रकलन समिति को अस्थायी मितव्ययिता समिति कहा जाता है।